पुल्वामा अतंकी हमले को लेकर शुकरवार को महानगर के विभिन दलों ने अपना विरोत परदर्शन किया, साथी पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारों के साथ केंडल माच निकाल कर शहीदों को शरद्धान ली दी गई इस दोरान सभी दलों के लोगों ने कैंडल जला कर इंद्राबाल बिहार चौराहे से गड़ेश चौराहा होते हुए काली मंदिर से वापस इंद्रागांधी चौराहे पर आकर शहीदों को शरद्धान ली दी इस दवरान सभी दलों के लोगों ने अपने परतिकिरिया गोरकपूर नीज समाधाता से साजा किया इस समन्द में गोरकपूर नीज समाधाता से बात करते हुए सरदार जसपाल सिंग, क्राइस चर्च गोरकपूर परभारी पुरोहित एके मौर, अजै शुकल, पूर महापूर डाक्टर सत्या पाड़े, सदर सांसद इंजीनियर परवेड कुमा निशाद ने कहा वारत पतेगे, वंदे, पाकिस्टान, मौर्दाबा, पाकिस्टान, मौर्दाबा, पाकिस्टान, मौर्दाबा, पुलवामा में सहीज जवान नवर रहे प्मृष के नाम की वहाद प्माराइट मता की है सहुझों के परती अपनी इंतर बाविनी सभाजली बैतकी और उनके साथ सब्सक्राइ Excelsior है बंदे हैं पार्फ था संवान जुष्याउ हुटन होस्वट फट्याओо मुझावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा पर ऑजजय तो मिर्दय च च च च च च कर सकत है कि अज़ है मुर्दावार , पर अज़ भुदावार मुर्दावार कि तर ए भुदावार जो, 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 जो करते हैं, करता अव ant करते हुआ हैं जल्प डेल कमास्व है झाल कमास्ट फुल केज़ रैकले कम नहाई जय quick last मुलनयकladım अमॉल Carson करता है ! जलし दो फह उन पराद. कि बांद नातौर मुंदानशाफाथ अपिस्टाफार। यह हमारे देश के लिए बहुत दुरभाग पुर बात है, कि हमारे पर आत्नक्वादी हम ने होते हैं, हम खाली परदर्शन करके लुक जाते हैं, हमारी तरफ से कोई ठोस कारवाई नहीं होते इसका में बहुत दू chromosome है इसका उचछित कारवाई होनी चाहिए हमको पूरा पाकिस्तान के अंदर घुचके महारा चाहिए देख सके हमको इनिक वladım करें के नहीं को नहիं करनी lovers अंतु मेरा नाम रेवरेंट डियार लार है, मैं क्राइस्च चर्च गुरकपूर का प्रभारी पुरोईत हूँ देखिए ये बहुत ही काहराना हरकत है पाकिस्तान की, आप जानते हैं और सारा विश्व जानता है कि आतंकवाद को बढ़ावा देने वाला एक जो सबसे बड़ा देश है वो पाकिस्तान है और पाकिस्तान की ये हरकत आज की नहीं नहीं है, ये बहुत पुरानी हरकत है, चली आ रही है मैं खास्तों से विश्व समधाय से इस समय इस बाहिट के माद्यम से निवेदन करना चाहूंगा कि इस आतंकवाद को युनाइटेड नेशन जो है, वो इसमें पाकिस्तान को एक आतंकवादी देश गोशित करते हुए उसको पूरे विश्व के समाज से अलग करें, जो भी व्यापारिक या जो भी संबंद है भारत के उससे, उसके लिए आज हमारे सुरक्षा समीती में ये नंडे लिया गया है कि वो उसको अलग किया जाएगा, बिलकुल अलग किया जाना चाहिए और साथ ही साथ इस प्रकार के हरकतों के उच्छित जवाब देना चाहिए अगर वो हमारे साथ, हमारे सोल्जर्स को विशेश तोज़ जो सी आर पिएफ के 42 जवान आज कायराना तरीके से मारे गया है इसी प्रकार हम तो कायर नहीं है कि कोई हमारे खून में नहीं है लेकिन हमें और सारे भरतवासियों के चाहिए कि खुले आम जाके जिस प्रकार ऐसा सुना गया था कि पिछले दिनों सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी सर्जिकल स्ट्राइक नहीं बलकि खुले आम हमला करके जितने 42 मारे गया है उनके कम से कम साड़े 400 सोल्जर्स को और ऐसे लोगों को जो आतंगवादी कत्विदियों में लिपता है और उनके ऐसे अस्थामों पर जहां से यह प्राइजित किया जाता आतंगवाद उस पे बंबारी करके उसको नश्ट कर देना चाहिए यही मेरा संदेश है एके महरया गोर निंदनी कार है बारा सरकार को इसके उपर पूरी करवाई करनी चाहिए पाकिस्तान को नस्निबूत कर देना चाहिए यह हम लोगों की मांग है और हम लोग ततक सांद रहे तो पाकिस्तान का नामोना संद रहन मिटता है आतंगबाती गजविद्यों को पूर उसा सवाप किया जाए बात की प्रणी पाजिविक्ता होनी चाहिए ताकि अमन चैन बरकार है देखे इस आतंग की अमले पर यह काना है कि अब नेड़ा होना चाहिए और नेड़ा के साथ साथ हमारे सेना के जवानों को पूरी तरह से छूट होनी चाहिए कि पत्थरवाजों को भी गोली मारी जाए जो भी सेना का विरोध करता है भारत माता का विरोध करता है जंडे का विरोध करता है सब को जो ऐसक्त कारवाई किया जाए आजाद हिंद चेतनामंच, हिंदू चेतनामंच ने विश्व का सबसे लंबा तिरगा सहीदों के संबान के लिए ही ये कार्य किया हुआ है और ये कार्य तब तक चलता रहेगा जब तक सहीदों को संबैदानिक रूप से सहीद का दरजा नहीं मिल जाता है क्योंकि याद तक सहीदों को ऐसा दरजा नहीं मिला हुआ है। अब हम सब तयार हैं अगर किसी तरीके कोई कारवाई होगी है। तो हमारा यही मांग है हम महिलाओं का कि वहाँ भारती महिलाओं की खुश्री के लिए पाकिस्तान की कोई भी महिला के चेहरे मुस्कराट ना है। पाकिस्तान का खात्मा हम सब का संकल्प है। पाकिस्तान के लहोर पे तिरंगा लहरे इसका हम लोग इश्वर से प्रात्ना करते हैं। कि हमारे जो सैनिक है पूरता दिर्टा के साथ आगे बढ़े ये शस्वी हो दिरगाई हो और आज हम शर्षत नमन करते हैं कि हे मां तुने हमारे इन बच्चों को लिया लेकिन और बच्चों को आप मत लेना मां भारती को पूरी तरह से हम अपने को इन शाहिदों को सद्द सबसे पहले तो मैं इस घटना की निंदा करता हूं और केंदर सरकार से मांग करता हूं कि 24 घंटे बीत गया लेकिन कोई भी अभी तक करवाई नहीं हुए आज पुरा देश रो रहा है किसी माने अपना बेटा किसी बहन ने अपना भाई और किसी पत्नी ने अपना सिंदू खोया है तो आज हमारे प्रधान मंतरि को जरुरत है कि जो उसके वादा किया था तो अगर अब कारवाई नहीं हुई तो कभी नहीं हुई इस देश से आतंकवाद का खात्मा करने का जो घर में घुस पैठिये हैं हम अपनी ही धर्ती पर सहीध हो जा रहा है ये सबसे बड़ी दुरबाय की गटना है तो आज हम मांग करते हैं प्रधान मंतरी से इस देश के नागरिकों की हित के लिए इस देश की रच्छा के लिए कि ठोस से कदम उठाय जाए और लेकिन आज हमारे प्रधान मंतरी कहीं जाके ट्रेन का उध्गाटन करते हैं जबकि लहार की दूरी पाकिस्तान की दूरी सबसे कम है और जितने हजारो करोर रुपएं किनी ओजनाव में खर्च के जा रहा है जो हमारी सेना बारे घंटे की यात्रा तै कर रही है हमारे पास हर्कुली जैसे विमान है हमारे पास कई ऐसे विमान है जिसे 16-16 सेनिक एक बार में एक से जगह दूसरी जगह साथ सकते उनके लिए यह सुधाय क्यों नहीं है मैं यह मांग करना चाहता हूँ